हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं perioperative nursing. इस peri operative nursing means means complete जब सर्जरी होती है एक, तो मीन्स जो है तीन प्रोसेस जो है हमें फॉलो करनी होती है, ठीक है। थ्री टाइप की जो है नर्सिंग केयर जो होती है, जो कि एक तो होती है सर्जरी के पहले मीन्स pre-operative care, एक होती है इंट्रा ऑपरेटिव और एक होती है पोस्ट ऑपरेटिव। और इनको जो है कंबाइंडली हम बोलते हैं क्या, पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग। तो पेरी ऑपरेटिव जो पीरियड होता है, ठीक है, उसमें हमें जो है क्या क्या करना होता है, ठीक है, तो वो सारा जो है आज हम स्टडी करने वाले हैं, क्योंकि हर एग्जाम में जो है इनमें से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग जो है वो है क्या? तो पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग जैसे कि मैंने बताया कि जो है यहाँ पर तीन प्रकार की जो है केयर जो है वो शामिल की जाती है। पहला है प्री ऑपरेटिव, दूसरा है इंट्रा ऑपरेटिव और तीसरा जो है वो क्या है, post operative. After surgery, during surgery और बिफोर सर्जरी। तो हमें जो है कौन कौन सी प्रिपरेशन करनी होती है, कौन कौन सी केयर जो है, किन किन बातों का हमें ध्यान रखना होता है, तो वो सारा जो है वो इसमें आता है। तो सबसे पहला जो है अपने पास में वो क्या है, प्री ऑपरेटिव नर्सिंग केयर, ठीक है। प्री ऑपरेटिव जैसे कि नाम से ही है, प्री मीन्स पहले और ऑपरेटिव मीन्स ऑपरेशन से पहले, मीन्स सर्जरी से पहले, ठीक है, कि पेशेंट जो है उसको ओटी ले जाने से पहले जो सारा जो अभी हम केयर करते हैं एक पेशेंट के लिए, वो सारी आती है किसमें, प्री ऑपरेटिव केयर में। प्री ऑपरेटिव केयर में बात की जाए तो सबसे पहला जो पॉइंट है जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है इन्फॉर्म्ड कंसेंट। देखो, कोई भी एक इन्वेजिव प्रोसीजर जो कि हम पेशेंट के ऊपर करते हैं, चाहे वो इंजेक्शन लगाने से लेके और चाहे सर्जरी करने तक हो, चाहे कुछ भी करना हो, इन्वेजिव प्रोसीजर जब होता है तो हमें जो है इन्फॉर्म्ड कंसेंट जो है वो लेना होता है। इन्फॉर्म्ड का मतलब हमने पेशेंट को इन्फॉर्म किया है, ठीक है, उसके इफेक्ट, उसके साइड इफेक्ट, उसके कॉम्प्लिकेशंस, उसका आउटकम, उसका रिजल्ट, उसके बेनिफिट, जो सारे जो हैं वो हमने क्या किए हैं, डिस्कस किए हैं। तो वो सारा जो आता है वो क्या है, वो है इन्फॉर्म्ड, और कंसेंट जो है वो एक लीगल जो है डॉक्यूमेंट है, ठीक है। बिना कंसेंट के जो है आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो देखो, ये जो वर्क जो है कंसेंट लेने का वो होता है एक सर्जन का, एक डॉक्टर का, ठीक है। कंसेंट जो है वो कौन लेगा, एक सर्जन लेगा, ठीक है, मीन्स डॉक्टर लेगा। नर्स जो है उसका काम नहीं है कभी भी कंसेंट लेना, ठीक है। हाँ, वो कंसेंट जो है उसको विटनेस कर सकती है, ठीक है, उसको जो है विटनेस कर सकती है, लेकिन जो है कंसेंट लेना जो है वो काम किसका है, वो है एक सर्जन जो है उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। तो एक सर्जन जो है वो ही कंसेंट लेता है। ये क्वेश्चन जो है वो नॉर्सेट 21 में पूछा जा चुका है।
Nurses are not responsible for the signing the consent form, ठीक है, कंसेंट फॉर्म के ऊपर नर्सिंग का जो है साइन नहीं होता, ओनली वो इसको वेरीफाई करती है, ठीक है, वो इसको क्या करती है, वेरीफाई करती है या फिर इसको विटनेस कर सकती है, ठीक है, वो इसको ओनली वेरीफाई कर सकती है या विटनेस कर सकती है, ठीक है, बट साइन जो है वो नहीं कर सकती है। उसका काम सिर्फ और सिर्फ इतना होता है कि जो पेशेंट जो है वो सर्जन ने जो एक्सप्लेन किया वो समझ गया है कि नहीं, मीन्स हेल्प करना है एक सर्जन को एक्सप्लेनेशन में, ठीक है, कि जैसे कि हो सकता है सर्जन ने जो है कुछ एक्सप्लेन किया होगा, उसका कुछ डाउट रहा तो उसको री जो है एक्सप्लेनेशन जो है वो काम है किसका, नर्स का, बट जो है कंसेंट साइन करना जो है वो एक नर्स का जो है वर्क जो है वो नहीं है। तो कंसेंट जो है देखो mostly above 18 year of age, जिसको हम अडल्ट एज जो है वो मानते हैं, तो वहाँ पर जो कंसेंट जो है वो जो है एक अडल्ट जो होता है वो अपना कंसेंट खुद देता है। बट अगर माइनर जो होते हैं, ठीक है, जो माइनर जो केस होते हैं वहाँ पर जो कंसेंट जो है वो कौन देगा, वो उसके गार्जियन जो होंगे वो देंगे। मीन्स गार्जियन जो होंगे, जो उसके पेरेंट जो होंगे वो कंसेंट जो है वो साइन करेंगे, ठीक है। अगर कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं जहाँ पर माइनर कंसेंट जो है वो भी लिया जाता है कि अगर अब वो ये मान लो ट्वेल्व ईयर ऑफ एज है, वहाँ पे भी जो है आप कंसेंट ले सकते हैं। वो डिपेंड करेगा चाइल्ड की अंडरस्टैंडिंग एबिलिटी पे। चाइल्ड अंडरस्टैंडिंग अगर एबिलिटी है या फिर कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस होते हैं जहाँ पर जो है कंसेंट लिया जा सकता है, उस कंसेंट को हम कहते हैं असेंट। क्या कहते हैं? असेंट, ठीक है। ये एम्स भोपाल जो है वहाँ पर ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जा चुका है। कुछ ओल्डर क्लाइंट जो होते हैं उनको उनका जो लीगल जो गार्जियन होता है वो जो है कंसेंट साइन करता है। ओल्ड एज जो होते हैं, पीपल जो होते हैं, उनका जो है गार्जियन मीन्स उसका बेटा बेटी जो भी है वो साइन करेगा क्या, कंसेंट। साइकेट्रिक जो पेशेंट हैं उनको कंसेंट जो है जो है वो कोर्ट ऑर्डर जो है वहाँ से जो है उसको मिलेगा। उसको राइट भी है कि वो जो है रिफ्यूज कर सकता है ट्रीटमेंट के लिए। एक साइकेट्रिक जो पेशेंट है उसको राइट है कि वो जो है एक जो कंसेंट होता है या फिर ट्रीटमेंट जो होता है उसके लिए वो क्या कर सकता है, रिफ्यूज कर सकता है। कब तक? जब तक कि कोर्ट जो है वो ये नहीं मान ले कि ये कंसेंट देने के लायक नहीं है, ठीक है। जब तक कि कोर्ट ये मान ले कि ये जो है वो कंसेंट देने के लायक नहीं है, तो उस समय तक जो है एक पेशेंट के पास जो जो कि साइकेट्रिक पेशेंट जो होता है उसके पास भी ये राइट होता है कि वो जो है कंसेंट या फिर ट्रीटमेंट के लिए मना कर सकता है।
या फिर रही बात एनेस्थीसिया की, मीन्स सीडेशन वाला जो एनेस्थीसिया होता है उसके लिए भी पहले आपको जो है कंसेंट चाहिए ही चाहिए। सीडेशन वाला जो होता है कंसेंट जो होता है उसके लिए भी आपको कंसेंट जो है वो चाहिए ही चाहिए, चाहे आपको माइनर सीडेशन ही देना होगा, चाहे हल्का फुल्का सीडेशन ही देना होगा, बट सीडेशन के लिए भी आपको जो है कंसेंट चाहिए। एक क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। तो अगर जो है अगर आप अगर पेशेंट जो है अगर मना करता है, ठीक है, इस बारे में, तो आपको जो है फटाफट से आपके डॉक्टर जो हैं, सर्जन जो हैं, उसको रिपोर्ट करना है, क्योंकि यह मान लो कि जो भी कंसेंट है उसके बिना एक सर्जन जो है वो स्काल्पेल भी नहीं उठा पाएगा, ठीक है। नंबर दो बात हम पढ़ते हैं क्या प्री ऑपरेटिव पीरियड में, वो है preparation of the surgical site. जिस साइट पे स्किन इंसिजन लगना है उसके आसपास का एरिया और वो एरिया जो है वो क्लीन सेव करना होता है। वो साइट जो है प्रिपरेशन करनी होती है, साइट साथ में साइट जो है उसको मार्क करना होता है, ठीक है, कि हमें जो है इस प्रकार से इंसिजन यहाँ पर जो है इंसिजन दिया जाना है, ठीक है, यहाँ पर हम जो है ऑपरेट करने वाले हैं, ठीक है। तो साइट मार्किंग जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपने सुना होगा कि राइट लेग का एम्पुटेशन करना था, लेफ्ट लेग का एम्पुटेशन कर दिया है, ठीक है, आपने सुने हैं ना ये चीज़। तो ये चीज़ जो है वो इसीलिए आते हैं क्योंकि प्री ऑपरेटिव में सर्जिकल साइट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सर्जिकल साइट की प्रिपरेशन करनी होती है, साथ में अपने को उसको मार्क करना होता है कि जो है कहाँ किस पार्ट का जो है वो ओटी होना है। Clean the surgical site with a mild aseptic या एंटीबैक्टीरियल सोप, ठीक है, बिफोर द सर्जरी, कि पहली रात को जो है हम क्लीन कर लेते हैं। अगर इवनिंग है तो मॉर्निंग भी क्लीन जो है वो कर सकते हैं, बट ज़रूरी है कि क्लीन करना है, ठीक है। Shave the operative site as per ordered, ठीक है, और जो भी ऑपरेटिव साइट है वहाँ पर जो है हमें क्या करना है, सेव करना है। और साथ में क्या करना होता है, हमें उसको मार्क करना होता है। क्या करना होता है साथ में, मार्क करना है। रही बात एलिमिनेशन की, तो एलिमिनेशन देखो क्या है, एनीमा जो है वो दिया जाता है, कैसा भी ऑपरेटिव सर्जिकल प्रोसीजर हो उसके लिए हमें जो है एनीमा देना होता है, ठीक है, ए नाइट बिफोर, ठीक है, उसकी पहली बार रात को। और साथ में हमें रखना होता है एनपीओ, ठीक है, साथ में रखना होता है हमें एनपीओ, और जो है साथ में देना होता है क्या, enema. Pre operative client education, साथ में जो है कुछ एजुकेशन दी जाती है कि मीन्स जो है एक्सप्लेन किया जाता है प्रोसीजर, ठीक है, इसके क्या क्या इफेक्ट साइड इफेक्ट जो हैं वो हो सकते हैं, इसका हम जो है पेन मैनेजमेंट जो है वो किस प्रकार से करने वाले हैं, आपको जो है ब्रीदिंग जो एक्सरसाइज है किस प्रकार से आपको करनी है, मीन्स पोस्ट ऑप में जो है आपको ब्रीदिंग जो है वो है वो जो है किस प्रकार से करनी है, या फिर कफिंग जो टेक्निक होगी वो क्या होगी, आपको इस इंसेंटिव स्पायरोमीटर करना पड़ेगा तो किस प्रकार से इनहेल करना है, एक्सहेल करना है, ठीक है, या फिर कफिंग जो है वो आपको मीन्स किस प्रकार से आप जो है प्रिवेंट कर सकते हैं। अगर कोई एब्डोमिनल सर्जरी होती है तो प्रिवेंट कफिंग जो है अपना मोस्ट प्रायोरिटी एक्शन होगा, ठीक है। कोशिश करेंगे कि जो है पेशेंट को इस प्रकार से कफिंग टेक्निक बताई जाए जिससे कि जो है एब्डोमिनल प्रेशर कम से कम लगे, वुंड डेहिसेंस या वुंड एविसरेशन के चांसेस जो है वो मिनिमल हो। साथ में इन्वेजिव जो भी डिवाइस होगी, जैसे कि ये मान लो एनजी ट्यूब लगेगी, उसको फोलिस लगेगी, राइस ट्यूब लगेगी, वो सब जो है उसको बताया जाता है कि आपको जो है एक ड्रेन लगेगा, या फिर आपको राइस ट्यूब जो है आपको पाँच सात दिन के लिए जो है ओनली पेरेंटल फीडिंग पे रखेंगे, या फिर राइस ट्यूब जो है उसकी फीडिंग पे रखेंगे, ट्यूब फीडिंग पे रखने वाले हैं आपको, या फिर फोलिस लगा रहेगा, तीन दिन बाद में उसको जो है रिमूव किया जाएगा, या फिर जो भी होते हैं, ठीक है। तो जो भी इन्वेजिव ट्यूब्स वगैरह जो उसके ऊपर लगनी होती हैं सारा जो है उसको हमें जो है एक्सप्लेन करना होता है। आपको पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी होंगी वो भी सारा उसको बताया जाता है। साथ में पेशेंट जो है उसको साइकोलॉजिकल सपोर्ट वगैरह जो है वो दिया जाता है कि जो है सब कुछ अच्छा होगा, बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, ठीक है, अच्छा प्रोसीजर करेंगे। प्री ऑपरेटिव चेक लिस्ट ये बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट है, ये मतलब ऑपरेशन के दौरान भी होती है, ठीक है, ओटी में ले जाने के दौरान भी होती है, जिसको हम कहते हैं WHO surgical क्या सेफ्टी चेक लिस्ट। और एक होती है प्री ऑपरेटिव चेक लिस्ट, जो कि मतलब ओटी जाने से पहले होती है, जिसमें कि मतलब पेशेंट का नाम, पता, आइडेंटिफिकेशन, कितना ब्लड अरेंज है, कितना उसका क्या है, किस किस ड्रग से उसका एएफटी हुआ है, ऑर्नामेंट रिमूव किए गए हैं कि नहीं, सर्जिकल साइट जो है वो प्रिपेयर है कि नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है कुछ पॉइंट होते हैं, उनको हमें क्या करना है, फॉलो करना होता है। एक चेकलिस्ट होती है, हमें जो है ओनली टिक मार्क जो है वो करना होता है, ठीक है। जैसे कि उसमें होता है क्या कि कंसेंट जो है वो लिया गया है कि नहीं, साथ में जो है उसने आइडेंटिफिकेशन बैंड जो है वो पहना है कि नहीं, पेशेंट को किसी टाइप की कोई एलर्जी तो नहीं है, या फिर जो है ये चेकलिस्ट जो है उसको रिव्यू करते हैं हम जो है पेशेंट को भेजने से पहले। साथ में प्री ऑपरेटिव मेडिकेशन मोस्टली क्या एंटीबायोटिक्स, ठीक है, तो वो दी जाती हैं, ठीक है, वो कब, प्रायर वन आवर, क्या prior one hour to skin incision, ठीक है। ये जो है क्वेश्चन रिपीट हो चुका है AIIMS BATHINDA और बीएचयू में 2018 में, ठीक है। देखो सबसे पहले तो क्या है कि हमें एंटी, ठीक है, एलर्जिक सेंसिटिविटी टेस्ट करना होता है, एएसटी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। कोई भी एंटीबायोटिक जो होती है, सेफ्ट्रियाक्सोन, सेफ्यूरोक्सिम या फिर अमिकासिन, सॉरी ऑगमेंटिन जिसको हम बोलते हैं अमोक्सिक्लेव, ठीक है, उन सब का हमें क्या करना है, सेंसिटिविटी करना होता है, ठीक है। इंट्राडर्मल जो है पॉइंट वन एम एल जो है वो हम चेक करते हैं, दस से पंद्रह मिनट के बाद में जो है रिजल्ट चेक करते हैं। अगर कीचिंग वगैरह अगर कुछ होता है तो वो रिएक्टिव है, और अगर इंड्यूरेशन देखने को नहीं मिलता, ठीक है, रेडनेस इचिंग देखने को नहीं मिलती तो वो नॉन रिएक्टिव है। तो जो भी एंटीबायोटिक जो हमें देनी होती है वो देनी होती है प्रायर वन आवर, एंटीबायोटिक जो वो देनी होती है वो होती है one hour prior to skin incision, to skin incision जो है उसके देनी होती है, ठीक है, ताकि जो है वहाँ पे इन्फेक्शन जो है उसको उस क्या प्रिवेंट किया जा सके। फिर क्या सारी जो उसकी हिस्ट्री है, फिजिकल एग्जामिनेशन जो है वो चेक करते हैं कि पेशेंट के सारे रिकॉर्ड हैं कि नहीं, उसका ईसीजी है कि नहीं, चेस्ट एक्सरे जो है वो उसकी फाइल में लगा है कि नहीं, उसका कौन सा ब्लड ग्रुप है, क्रॉस मैच हुआ है कि नहीं, और वो लिखा हुआ है कि नहीं, क्योंकि सर्जरी हो रही है, कोई भी माइनर सर्जरी हो कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। और एक सर्जरी का सबसे बड़ा जो कॉम्प्लिकेशन होता है मीन्स किसी भी टाइप के सर्जरी का, वो है हेमरेज, ठीक है। हेमरेज हो सकता है किसी भी टाइप की माइनर सर्जरी में भी, ठीक है। तो ये जो है मैंडेटरी होता है हर जो है ओटी से पहले। साथ में उसकी jewellery, makeup, denture, nail polish, glass या प्रोस्थेटिक जो भी उसने पहने हैं वो सारे हमें क्या हैं रिमूव करवाने होते हैं, ठीक है। ज्वेलरी जो है उसको हम नहीं रखते हैं कि मतलब ऐसा नहीं है कि ओटी हो जाएगा तो उसके बाद हम दे देंगे, नहीं, उसके गार्जियन जो होते हैं, उसके लीगल गार्जियन जो उसके साथ है, जो उसका अटेंडेंट है, उसको दी जाती है, ठीक है। साथ में जो है पेशेंट को वॉइड करने के लिए हम कहते हैं, और नाइट में हमने एनिमा लगा ही दिया है, पेशेंट साथ में जो है एनपीओ है, ठीक है। साथ में ये जो है हमें फॉलो करना होता है कि जो है पेशेंट जो है वो एनपीओ है कि नहीं, ठीक है, एनपीओ पेशेंट जो है वो है कि नहीं। साथ में मॉनिटर करने होते हैं उसके वाइटल साइंस, ठीक है, वाइटल साइंस जो है वो मॉनिटर करने हैं before sending to OT. OT भेजने से पहले जो है हमें वाइटल जो है मॉनिटर करने ही करने होते हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जैसे कि मोस्टली हाइपरटेंसिव पेशेंट जो कि अर्ली मॉर्निंग जब हमने बीपी लिया था, ठीक है, तो उस समय ठीक था, लेकिन अभी जो है वो बीपी बढ़ा हुआ है, ठीक है। और अगर बीपी जो है अगर सिग्निफिकेंटली अगर बढ़ा है, ठीक है, अबव 180 सिस्टोलिक अगर है, तो वहाँ पे सर्जरी जो है वो नहीं की जाती है, अवॉइड की जाती है, क्योंकि श्योर सी बात है अगर अगर सिस्टोलिक अगर बीपी अगर बढ़ा हुआ है तो वहाँ पर क्या होगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर जो है होगा आर्टरीज में, तो श्योर सी बात है कि ब्लीडिंग जो है, हेमरेज जो है, ब्लड लॉस जो है वो ज़्यादा होने वाला है, तो सर्जरी जो है वो अवॉइड करते हैं। और साथ में सर्जिकल चेकलिस्ट जो है वो उसमें फाइल में अटैच है कि नहीं वो हम चेक करते हैं। कुछ ड्रग्स हैं जो कि हमें जो है विदहेल्ड कर लेनी चाहिए, मोस्टली एग्जाम में पूछी जाते रही हैं। एस्प्रिन जो आप जानते ही हैं एंटी प्लेटलेट ड्रग है, ठीक है, ये लगभग जो है सात दिन पहले इसको अवॉइड जो है बंद करना है। मिनिमम पूछे तो सेवेंटी टू आवर, मिनिमम पूछे तो seventy two hour three days, वारफेरिन जो है वो फोर डेज जो कि क्या है एंटीकोगुलेंट है, ओरल एंटीकोगुलेंट है, ठीक है। क्लोपिडोग्रिल जो है वो भी चार दिन पहले। एंटी डायबिटिक ड्रग जो है वो जो है विदहोल्ड करनी है उस सेम डे जिस दिन ओटी हो रहा है, ठीक है। हिपेरिन की बात करें तो सिक्स आवर पहले, और जो डायूरेटिक अगर उसको कोई चल रही है तो वन डे प्रायर जो है उसको हमें क्या करना है, विदहोल्ड करना है। कुछ ऐसी ड्रग हैं जो कि हमें क्या है कंटिन्यू रखनी है, जैसे कि कार्डियक ड्रग है, डिगोक्सिन है, या एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग जो हैं, ठीक है, वो भी same day one sip of water के साथ पेशेंट को हम लेने के लिए कहते हैं। जो भी बीटा ब्लॉकर हैं या फिर कोई सी भी वो ड्रग ले रहा है एंटी हाइपरटेंसिव, तो वो ओटी के सेम डे लेनी है, उनको हमें जो है विदहोल्ड नहीं करना है। साथ में एंटी एरिथमिक हो गया जैसे कि मेटाप्रोलोल जो भी हैं, ठीक है, वो ड्रग भी सारी जो है वो लेनी होती है। तो ये जो थी वो थी सारी क्या PREPARATIVE NURSING CARE, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें जो हैं वो हमें करनी ही करनी है। अब पेशेंट जो है वो ओटी पहुंच गया है, कहाँ पहुंच गया है, ओटी, ठीक है। अब पेशेंट जो है ओटी में आ गया है, पेशेंट के साथ में उसकी फाइल और पेशेंट जो है वो शिफ्ट कर दिए गए हैं ओटी में। तो जैसे ही पेशेंट ओटी में आता है, जैसे ही हम ओटी टेबल के ऊपर लेते हैं, ठीक है, तो कुछ बातों का हमें ध्यान रखना होता है। वहाँ पे भी सेफ्टी जो है जो है वो मिस प्रायोरिटी पे आती है कि पेशेंट को टेबल पे लेते समय या फिर टेबल लेने के लेने के बाद पेशेंट को जो है इंजरी नहीं हो, पेशेंट को जो है दोबारा कंफर्म करते हैं, कंसेंट लिया है कि नहीं वो सारा कंफर्म करते हैं, ठीक है। और साथ में जो WHO surgical जो चेकलिस्ट है वो यहाँ पर मैंडेटरी है कि वो फॉलो की जाती है, ठीक है। तो intraoperative care, ठीक है, तो कब से स्टार्ट होगी, जब से पेशेंट जो है ऑपरेटिव रूम में आएगा, ठीक है, वहाँ से लेके और ऑपरेटिव रूम छोड़ने तक सारा क्या होगा, इंट्रा ऑपरेटिव, मतलब ऑपरेशन थिएटर के अंदर आने से लेके बाहर जाने तक, ठीक है, जो भी केयर हम देंगे वो सारी होगी INTRA-OPERATIVE NURSING CARE, ठीक है। तो देखो क्या होगा, ओटी नर्स जो है वो कौन कौन सी केयर यहाँ पे देने वाली है। पेशेंट जैसे ही आएगा तो कंसेंट जो है वो हमें क्या करना है, वेरीफाई करना है, उसकी हिस्ट्री, उसकी एलर्जी कंडीशन, आईडी कार्ड उसका है कि नहीं, साथ में पेशेंट जो है वो वर्बल है कि नहीं, अगर वर्बल है तो उसके पेशेंट से उसका नाम पता जो है वो पूछा जाता है, कौन सी साइट पे प्रोसीजर होता है होना है उसका और क्या प्रोसीजर होना है वो भी पेशेंट से कंफर्म किया जाता है। पेशेंट को किसी टाइप से एलर्जी तो नहीं है, स्पेशली एग एलर्जी तो नहीं है, ठीक है। एग एलर्जी मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मोस्टली सेडेशन जब देते हैं, जनरल एनेस्थीसिया देते हैं, तो प्रोपोफोल एक ड्रग है जो कि यूज की जाती है और प्रोपोफोल जो है वो एग इमल्सन, ठीक है, इसमें होता है। प्रोपोफोल जो है उसमें एग इमल्सन होता है, तो श्योर सी बात है कि अगर इसमें एग इमल्सन है, पेशेंट को अगर एग से एलर्जी है, ठीक है, तो हम प्रोपोफोल जो है उसको अवॉइड करेंगे। यह अब यहाँ पर क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। पेशेंट का नाम चेक करेंगे, ठीक है, उसका ऑपरेटिव साइट, साइड और उसका डायग्नोसिस क्या है वो हमें चेक करना होता है, ठीक है। साथ में जो है कंफर्म करते हैं कि पेशेंट के साथ एक रिलेटिव जो है वो होना ही चाहिए, बाई चांस अगर कोई इमरजेंसी होती है या फिर जब ब्लड कंपोनेंट जब हम मंगवाएंगे तो पेशेंट का रिलेटिव जो है वो होना चाहिए। पर किसी टाइप का अगर कुछ और चीज़ अगर एक्सप्लेन करनी होती है, ठीक है, तो वो उसके लिए एक अटेंडेंट जो है वो पेशेंट के साथ जो है वो होना चाहिए। साथ का मतलब ओटी में नहीं, मीन्स ओटी के बाहर, बट पेशेंट से कंफर्म करते हैं कि आपके साथ में कोई है कि नहीं, ठीक है। साथ में ओटी क्लॉथ उसको दिए गए हैं कि नहीं, उसने सारे इनर वियर जो है वो निकाले हैं कि नहीं, ठीक है, उसने ओटी ड्रेस पहनी है कि नहीं, सारा जो है वो हम क्या है चेक करते हैं। साथ में है कि पार्ट प्रिपरेशन जो है वो यहाँ पर किया गया है कि नहीं, ठीक है, जैसे कि पीछे आया था ना प्री ऑपरेटिव में कि जो है सर्जिकल साइट जो है उसको प्रिपेयर करना है, शेविंग करनी है, मार्क करना है, तो वो किया गया है कि नहीं, ठीक है, ब्लड जो है वो अरेंज किया गया है कि नहीं, ठीक है। ओटी नर्स जो है, सर्जन जो हैं वो सारे जो हैं वो कंफर्म करते हैं कि जो है साइट जो है वो मार्क्ड है। मैंने बताया था कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो है मिसलीडिंग अगर होगी, ठीक है, कन्फ्यूजन होगा, अगर सही से अगर साइट जो है मार्क नहीं की जाएगी तो श्योर सी बात है कि जो है अदर पार्ट की भी सर्जरी की जा सकती है जिसकी की नहीं की जानी है, तो एरर जो होते हैं वो होने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाएंगे, ठीक है। सर्जिकल प्रोसीजर होने से पहले टाइम आउट जो है वो हमें करना होता है। डॉक्टर सारे जो हैं ऑर्डर जो हैं फॉलो उसने किए गए हैं कि वो सारे वेरीफाई हैं कि नहीं, सारे जो प्रोसीजर हैं, सारे जो ऑर्डर हैं वो इम्प्लीमेंटेड है कि नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो करनी होती है, ठीक है। तो ये है। अदर इंट्रा ऑपरेटिव में क्या आएगा, मेंटेन सेफ्टी। सेफ्टी का मतलब उसको जो है अच्छे से टक करते हैं, क्योंकि ओटी टेबल जो है आपने देखा होगा, देखा नहीं है तो कम से कम इमेज देखी है, बहुत छोटी सी आती है, ठीक है। तो उस पर जो है पेशेंट मीन्स गिर नहीं जाए जब शिफ्ट करने के दौरान या फिर बाद में नहीं गिरने जाए, ठीक है। साथ में असेप्टिक एनवायरनमेंट जो है, टेक्निक जो है, पोजीशन जो है, करेक्ट अलाइनमेंट या ड्रेप शीट जो है वो जो है वहाँ भी मीन्स उसकी जो प्राइवेसी वगैरह जो है वो भी मेंटेन करनी है, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट काउंट जो है वो पूरी है कि नहीं, बिफोर सर्जरी भी और आफ्टर सर्जरी भी। देखो बिफोर सर्जरी क्यों, क्योंकि ऐसा नहीं हो कि कोई इंस्ट्रूमेंट उस सर्जरी में चाहिए हमें और उस समय वो अवेलेबल ना हो, ठीक है। तो इसीलिए सेट में इंस्ट्रूमेंट काउंट पूरे हैं कि नहीं, और आफ्टर सर्जरी जो है भी हमें देखना होता है कि इंस्ट्रूमेंट काउंट पूरे हैं कि नहीं, क्योंकि आफ्टर सर्जरी क्यों देखना है, क्योंकि ऐसा ना हो कि कोई इंस्ट्रूमेंट जो है वो ऑपरेटिव फील्ड में ही रह जाए, पेशेंट के अंदर ही रह जाए। आपने देखा होगा कई बार जो है न्यूज़ में आपको ये पढ़ने को मिलता है कि जो है एक सीजर जो है वो अंदर छोड़ दिया है, स्काल्पेल छोड़ दिया है, ठीक है, तो वो इसीलिए जो है ये एरर जो है वो देखने को मिलते हैं। साथ में मॉनिटर जो है वो हमें लगाना है, यूरिनरी कैथेटर लगाना है अगर नीडेड है तो, क्यों अगर लॉन्ग सर्जरी है अबव टू our अगर कोई सर्जरी ले रही है तो डॉक्यूमेंटेशन उनका कंप्लीट देना है और एनेस्थीसिया जो है वो दिया जाना है। तो देखो यहाँ पे WHO surgical checklist जो है वो भी की जानी है, ठीक है। एक होता है यहाँ पर क्या स्क्रब नर्स और एक होता है सर्कुलेटरी नर्स। देखो दो टाइप की नर्स जो है वो एक ओटी में होती है। स्क्रब नर्स, स्क्रब नर्स का मतलब है कि वो नर्स जो कि एक सर्जन को असिस्ट करेगी, एक सर्जन को असिस्ट करेगी वो होगी क्या, स्क्रब नर्स। मीन्स जो कि स्क्रब होगी, मीन्स गाउन पहनेगी, ठीक है, और पूरा जो है प्रोसीजर फॉलो करेगी, वो होगी क्या, स्क्रब नर्स। और नाम से ये सर्कुलेटिंग, सर्कुलेटिंग मीन्स सर्कुलेट करने वाले, दौड़ भाग करने वाले, मीन्स ये वो नर्स है जो कि जो भी सामान चाहिएगा, जो भी मटेरियल चाहिएगा, ठीक है, वो वो जो स्क्रब नर्स है उसको वो ला के देगी, ठीक है। सामान अरेंज करने का, ओटी अरेंज करने का, अगर और कोई नीड हुई बीच में तो वो सारा जो काम देखने का जो काम है वो है सर्कुलेटर नर्स का। और एक सर्जन को असिस्ट करने का जो काम है वो है स्क्रब नर्स का। तो स्क्रब नर्स जो है वो गाउन पहनेगी, ग्लव पहनेगी और हैंडल करेगी सारे जो भी इंस्ट्रूमेंट हैं उनको पास करेगी स्टेराइल फील्ड में, ठीक है, विद स्टेरिलिटी के साथ में, किसको, एक सर्जन को। तो इसीलिए इसको हम कहते हैं boss of the sterile field. Boss of the sterile field जो है वो कौन है, स्क्रब नर्स, ठीक है। सर्कुलेटिंग नर्स क्या है, अनस्टेराइल एक्टिविटी जितने भी होती हैं, देखो इसने ग्लव नहीं पहने हैं, इससे मांगा जाए कि सूचर ओपन कर दो तो ये सूचर ओपन कर देगी। हमें जो है एक फाइव सीसी सिरिंज चाहिए तो फाइव सीसी सिरिंज ओपन करके जो है स्क्रब नर्स को देगी। हमें एक ड्रेन चाहिए तो ड्रेन ओपन करके एक स्क्रब नर्स को देगी। मीन्स उनको असिस्ट करने का काम है, लेकिन ये सारे काम जो है वो क्या है, नॉन स्टेराइल हैं, अनस्टेराइल हैं। नर्सिंग केयर देना है, असेसमेंट करना है, ड्यूरिंग इंटरवेंशन कर सकती है। साथ में अनस्टेराइल आइटम जो भी होते हैं सर्जिकल फील्ड से उनको लेबल करना है, और साथ में जो भी स्पेसिमेन जो निकलेंगे पेशेंट से, ठीक है, फॉर एग्जांपल जैसे कि कोलेसिस्टेक्टमी हम कर रहे थे, गोल ब्लैडर का जो है सर्जिकल रिमूवल था, ठीक है, तो उसको जो है स्टेराइल कंटेनर में डाल के और स्पेसिमेन जो है पोस्ट ऑप तक छोड़ के आना, उनको डॉक्यूमेंट करना, लेबल करना, वो सारा काम जो है वो किसका है, वो है सर्कुलेटरी नर्स का, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल पावर फेलियर हो गया बीच में, तो क्या पावर फेलियर होगा तो क्या मिस जो सर्जन और जो स्क्रब नर्स जिन्होंने गाउन पहन रखे हैं, ग्लव पहन रखे हैं, क्या वो छोड़ के जाएंगे, देखेंगे, तो वहाँ पे कौन होता है, सर्कुलेटरी। इन कामों के लिए सर्कुलेटरी नर्स जो है मीन्स उसको असिस्टिव जो नर्सिंग भी हम कहते हैं वो होती है इन कामों के लिए।
तो देखो स्टेज ऑफ the anaesthesia, कि जब भी हम एनेस्थीसिया देते हैं, ठीक है, तो कुछ स्टेज जो हैं वो होती हैं जिसमें कि पेशेंट जो है वो अलग अलग टाइप के जो है वो फील करता है, एक्सपीरियंस करता है, ठीक है। तो वो जो है कौन सी, पहली है एनाल्जेसिया स्टेज, ठीक है, कि जैसे ही एनेस्थेटिक ड्रग हम देते हैं तो पेशेंट जो है उसको थोड़े सा ड्राउजी होता है, लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस होता है, थोड़ा सा मेमोरी उसका लॉस होता है, अवेयरनेस जो है उसको नहीं होता, यूफोरिया लगता है, ठीक है। तो ये सारे फीचर आते हैं किसमें, एनाल्जेसिया स्टेज में। नेक्स्ट है डिसइनहिबिशन, मीन्स ये उसके आगे की स्टेज है जहाँ पे थोड़ा पेशेंट और जो है सेडेट होता है, वहाँ पर जो है एक्साइटमेंट देखने को मिलता है, मसल जो है वो सारे टेंस देखने को मिलती है, ब्रीदिंग जो है उसकी इरेगुलर, पेशेंट जो है वो डिलीरियम या फिर जो है उसमें जाता है, साथ में पेशेंट जो है उसमें इनकॉन्टिनेंस जो है वो भी देखने को मिल सकता है, इसको हम कहते हैं डिसइनहिबिशन स्टेज। तीसरी है सर्जिकल एनेस्थीसिया, जहां पर जो है कंप्लीट एक तरीके से एनेस्थीसिया जो है वो दिया जा चुका है, ड्रग्स जो है उन्होंने अपना एक्शन जो है वो प्रॉपरली जो है स्टार्ट कर दिया है, जहाँ पे सारे रिफ्लेक्स जो हैं वो डिप्रेस होते हैं, पेशेंट कंप्लीटली अनकॉन्शियस होता है, पेशेंट को किसी भी टाइप का पेन रिफ्लेक्स जो है वो फील नहीं होता है, उसका रेस्पिरेशन जो है वो अब जाकर नॉर्मल हो जाता है, बीपी मेंटेन हो जाता है और आई मूवमेंट बिल्कुल कम हो जाते हैं। मीन जैसे ही हम ड्रग देते हैं उसके पाँच से दस मिनट में ये चीज़ें जो हैं वो होती हैं। कौन सी स्टेज थर्ड में। मेडुलरी डिप्रेशन जो है उसके बाद देखने को मिलता है, जहां पर रेस्पिरेटरी और कार्डियोवैस्कुलर डिप्रेशन जो है वो देखने को हमें मिलता है, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं कि मेडुला जो है वहाँ पर अपना रेस्पिरेटरी सेंटर होता है। साथ में जो है पेशेंट को अब जो है वेंटिलेशन चाहिए, फार्माकोलॉजिकल सपोर्ट चाहिए, हमें और मेडिसिन जो है वो देने की ज़रूरत होती है। तो ये जो है चार स्टेज होते हैं, ब्रीफली जो है इनके बारे में आप देख सकते हैं। आइडियल एक टेम्परेचर जो होता है एक ओटी का वो होता है 23 टू 25। ह्यूमिडिटी की बात करें, ठीक है, तो वो होती है 30 टू 40 परसेंट। ह्यूमिडिटी कितनी होती है, 30 टू 40 परसेंट। और ओटी टेम्परेचर की अगर बात की जाए तो वो होता है 23 टू कितना, 25 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। यहाँ पर मैं शॉर्ट में जो है आपको बता देता हूँ, W H O surgical safety checklist, W H O surgical safety checklist, इसके ऊपर जो है कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं इसलिए यहाँ ही बता रहा हूँ क्योंकि अब जो है post operative nursing care start होने वाली है, ठीक है। मुझे पीछे बताना चाहिए था, लेकिन मैं सोचा कि चलो लास्ट में बताऊँगा। तो देखो इसमें जो है मोस्टली वैसे तो पांच स्टेप होती हैं, इसकी जो है वो पांच स्टेप होती है। पहली होती है ब्रीफिंग, दूसरी होती है क्या, साइन इन, तीसरी होती है टाइम आउट, और चौथी होती है साइन आउट, और पांचवी होती है डी ब्रीफिंग। देखो ब्रीफिंग जो है मैं शॉर्ट में बताता हूँ ब्रीफिंग क्या है। ब्रीफिंग का मतलब ये होता है कि सर्जन और एनेस्थेटिस्ट, ठीक है, दोनों आपस में ये डिस्कस करते हैं कि ये पेशेंट जो है इसका हम ओटी किस प्रकार से करने वाले हैं, हमारी कौन-कौन सी टीम, कौन-कौन से डॉक्टर इसमें शामिल होंगे और हम क्या-क्या स्टेप्स जो हैं वो फॉलो करने वाले हैं ड्यूरिंग सर्जिकल प्रोसीजर, ठीक है। तो वो जो स्टेप है वो क्या है, ब्रीफिंग। साइन इन आप जानती ही हो कि पेशेंट को ओटी में ले ओटी में लेने से लेकर और इंड्यूस करने तक, मीन्स एनेस्थीसिया देने से पहले, जिसमें कि पेशेंट की आइडेंटिफिकेशन, एलर्जी की हिस्ट्री, पेशेंट को कोई डिफिकल्ट एयरवे तो नहीं है, कितना ब्लड लॉस होने वाला है, वो सारा कंफर्म किया जाता है, ठीक है। पेशेंट को ओटी में लेने से लेकर बिफोर इंडक्शन ऑफ एनेस्थीसिया, ये नर्स जो हो, वो जो चेकलिस्ट होती है उसको हम कहते हैं साइन इन। अब एनेस्थीसिया देने से लेके और इंसीजन लगाने तक वो होती है क्या, टाइम आउट। एनेस्थीसिया देने से लेके और क्या है, इंसीजन लगाने तक जो है वो क्या होती है, साइन आउट। और एक है क्या, सॉरी टाइम आउट, और साइन आउट होती है क्या कि जब पेशेंट को क्लोजर कर रहे होते हैं, जब पेशेंट का क्लोजर कर रहे होते हैं, मीन्स पेशेंट को जो है आउट करने से पहले, ठीक है, पेशेंट को ओटी में आउट करने से पहले जहां पर हमें जो है सारे काउंट पूरे करने होते हैं, इसका फर्दर मैनेजमेंट जो है वो किस प्रकार से करना होता है, वो है क्या, साइन आउट। रही बात डी ब्रीफिंग की, तो डी ब्रीफिंग में वही टीम जो कि ब्रीफिंग में मिली थी वो वापस से जो है इकट्ठे होते हैं और डिस्कस करते हैं कि हमने इस प्रोसीजर में जो है क्या-क्या चीज़ें अच्छी की, क्या-क्या चीज़ें हमसे अच्छी नहीं हुई, क्या-क्या चीज़ों की कमी रह गई, कौन सा इंस्ट्रूमेंट हमारे पास कम रह गया, ठीक है, या फिर जो सर्जरी चार घंटे में हो जानी चाहिए थी छः घंटे क्यों लगे, या फिर जो भी है, तो ये सारी बातें जो हैं वो डिस्कस की जाती हैं। मीन्स और साथ में पेशेंट का जो है प्रोज एंड कॉन, मीन्स क्या इसके साइड इफेक्ट अब हो सकते हैं और हमें जो है किस प्रकार से उसको मैनेज करना है, कौन-कौन से कॉम्प्लिकेशन भी देखने को मिल सकते हैं, अपना फॉलोअप प्लान जो है वो क्या होने वाला है, तो वो सारा जो आता है वो किसमें आता है, डी ब्रीफिंग में, ठीक है। तो इसको याद करने का जो है मैं एक हमेशा शॉर्ट फॉर्मूला बताता हूँ कि जैसे कि हम एक जीमेल आईडी जो होती है अपनी, ठीक है, या फिर किसी भी एक साइट पर, किसी भी एक वेबसाइट पर जब भी हम जाते हैं तो हमें देखो वहाँ पर क्या है, साइन इन करना होता है, वहाँ पर हमें क्या करना होता है, साइन इन। तो ये WHO surgical safety checklist की पहली स्टेप है। पहली इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ब्रीफिंग जो है उसको स्टेप काउंट नहीं करते हैं। मोस्टली अपनी जो WHO surgical safety checklist जो है उसमें ओनली तीन ही चीज़ें हैं, ठीक है, तो इसीलिए बता रहा हूँ इसको पहला। आपने जैसे ही साइन इन किया लेकिन आपका इंटरनेट कमज़ोर था या फिर कोई किसी वजह से जो है आपने साइन इन नहीं हो पाया, तो अगर इंटरनेट अगर आपका कमज़ोर था, ज़्यादा टाइम अगर सर्वर ने ले लिया, तो वहाँ लिखा हुआ आता है क्या, कनेक्शन टाइम आउट। जैसे ही आप जीमेल पे साइन करते हैं, किसी वेबसाइट पे साइन करते हैं, आपका सर्वर अगर स्लो था, इंटरनेट स्लो था, तो वहाँ लिखा हुआ आता है क्या, time out, connection time out. तो इसकी दूसरी स्टेप भी क्या हो जाएगी, टाइम आउट। क्या हो जाएगी, टाइम आउट, ठीक है। ये इसकी क्या है, दूसरी स्टेप है। आपने साइन इन कर लिया था, ठीक है, और फिर जब आप उस वेबसाइट को छोड़ते हैं या फिर जीमेल जब बंद करते हैं तो हम क्या करते हैं, लॉग आउट करते हैं या फिर क्या करते हैं, साइन आउट करते हैं। तो इसकी तीसरी स्टेप क्या हो जाएगी, साइन आउट, ठीक है। तो इस प्रकार से करके आप इनको याद कर सकते हैं। अब हम आ गए हैं क्या, पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर पर, ठीक है। पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर, जैसे कि हमने जो है प्री ऑपरेटिव पढ़ लिया, इंट्रा ऑपरेटिव पढ़ लिया, अब हम पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर जो है वो पढ़ने वाले हैं, जहां पर पेशेंट जो है ओटी से निकल के अब आ गया है रिकवरी पीरियड में, रिकवरी जो है एरिया में, जिसको हम कहते हैं पोस्ट ऑपरेटिव एरिया, ठीक है। और यहाँ पर जो पेशेंट दी जाएगी, वहाँ यहाँ पर जो पेशेंट को केयर दी जाएगी वो कहलाएगी पोस्ट ऑपरेटिव केयर। तो पोस्ट ऑपरेटिव केयर जो है वो तीन टाइप की होती है बेसिकली। इमीडिएट का मतलब है कि पहले चार घंटे में पूछा जा चुका है नॉर्सेट ट्वेंटी में। इंटरमीडिएट का मतलब है कि चार घंटे से लेके चौबीस घंटे तक जो हम केयर देते हैं, और एक्सटेंडेड का मतलब है one to four days after the surgery. But जो क्रूशियल जो टाइम होता है वो होता है क्या, इमीडिएट पोस्ट ऑपरेटिव केयर। उसके बाद में जो टाइम होता है वो क्या होता है, फर्स्ट ट्वेंटी फोर आवर, ठीक है। उसके बाद जो है वो केयर हमें देनी है, ऐसा नहीं है, बट वहाँ पर जो है प्रायोरिटी जो है वो नहीं होगी। इंपॉर्टेंट जो होते हैं, जो मोस्ट कॉमन जो कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलता है वो मोस्टली फर्स्ट ट्वेंटी फोर आवर जो होते हैं उसी में ही देखने को मिलते हैं। तो इमीडिएट पोस्ट ऑपरेटिव जो केयर है वो हम पढ़ते हैं। पहला है मेंटेन एयरवे एंड रेस्पिरेशन, ये सबसे पहले प्रायोरिटी पे आएगा हमने को, क्योंकि हमने क्या है पेशेंट को एनेस्थीसिया दिया है, पेशेंट को हमने क्या है एनेस्थीसिया जो है वो दिया है, और अगर एनेस्थीसिया अगर उसको दिया है तो श्योर सी बात है कि पेशेंट जो है उसको रेस्पिरेटरी डिप्रेशन जो है वो देखने को मिलेगा कि पेशेंट जो है उसमें रेस्पिरेटरी डिप्रेशन जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वही जो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन जो है वो हमें जो है उसका हमें नोट करना है, ध्यान देना है कि पेशेंट जो है उसका रेस्पिरेशन जो है किस प्रकार से जा रहा है, उसको हमें कंटिन्यूसली जो है मॉनिटर करना है, ठीक है। हर फिफ्टीन मिनट से हमें मॉनिटर करना है, किसी प्रकार की साउंड तो देखने को नहीं मिल रही जहाँ पे हमें सक्शन करने को मिले, ठीक है, या फिर एक्सट्रीमली जो है टेकीपनिया तो नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें क्या है असेस करनी होती हैं, या फिर उसके जो है गैप रिफ्लेक्स वगैरह जो है आया है कि नहीं, तो देखो पढ़ते हैं। Position head turn on side, ठीक है, और नेक जो है उसको थोड़ा सा जो है साइड में रखते हैं ताकि टंग फॉल ना हो और पेशेंट जो है साथ में एस्पिरेशन जो है वो भी ना कर सके। अगर कुछ म्यूकस वगैरह अगर, अगर सिक्रेट हो रहा है तो वो ड्रूल हो जाएगा क्या साइड से। सक्शन कम करते रहना है हमें। आर्टिफिशियल एयरवे अगर उसको लगा है या फिर ओरल कैविटी में अगर कुछ लगा है, ठीक है, आर्टिफिशियल एयरवे लगा है, ओरल एयरवे लगा है, गुडल एयरवे लगा है या फिर नेजोफेरेंजियल एयरवे उसको लगाया हुआ है, तो हमें जो है सक्शनिंग करते रहना है, सिक्रेशन को रिमूव करते रहना है। सेचुरेशन जो है उसको हमें क्या है मॉनिटर करना है। अगर वो बिलो जो है 95 देखने को मिलता है पोस्ट ऑपरेटिव में, अगर बिलो 95 देखने को मिलता है तो ऑक्सीजन जो है वो उसको हमें क्या है देनी होती है। Monitor are all vital sign every five minute, ठीक है, एवरी फाइव मिनट इनिशियली और जो है लेटर फिफ्टीन मिनट जो है उसको हमें क्या करना है कि जब तक कि पेशेंट स्टेबलाइज नहीं हो जाता, स्टेबलाइजेशन पीरियड जो है वो हम मानते हैं इमीडिएट पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड जो है होता है वन आवर का, ठीक है। अगर वन आवर तक अगर उसका अगर सब कुछ अच्छा चल रहा है तो उसके बाद आप एवरी फिफ्टीन जो मिनट हैं वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, वाइटल्स वगैरह जो है वो चेक कर सकते हैं। आर्टिफिशियल एयरवे जो होते हैं अगर आपने लगा नहीं रखा है तो वो हमेशा बेड साइड जो है वो होने चाहिए। वो कब तक होने चाहिए, जब तक कि गैग रिफ्लेक्स नहीं आ जाता, क्योंकि गैग रिफ्लेक्स का मतलब है कि वो स्वालोविंग रिफ्लेक्स उसका जब तक नहीं आ जाता है तब तक जो है आर्टिफिशियल एयरवे जो है वो बेड साइड रखने हैं, क्योंकि स्वालोविंग एयरवे जब आ जाएगा, मीन्स गैग रिफ्लेक्स जब आ जाएगा तो श्योर सी बात है कि जो भी म्यूकस सिक्रेशन जो होगा वो पेशेंट खुद जो है वो स्वालो कर लेगा, उनको अब हमें सक्शनिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, एस्पिरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। Suction airway before extubation to clear secretion as per needed, ठीक है, कि पेशेंट जो है उसको एक्सट्यूबेशन करने से पहले सक्शन जो है वो हमें करना है, साथ में रेस्पिरेटरी स्टेटस जो है उसको मॉनिटर करना है, ठीक है। डिस्ट्रेस तो नहीं है किसी प्रकार का, रेस्टलेसनेस ये अर्लीस्ट साइन सिम्टम है। देखो अर्लीस्ट साइन सिम्टम होता है किसका, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का, क्या रेस्टलेसनेस हमें मॉनिटर करना है, किसी प्रकार का कंफ्यूजन, या फिर डिस्निया या फिर अबनॉर्मल साउंड जैसे कि स्ट्राइडर या सेचुरेशन जैसे कम होना, तो ये सारे जो हैं हमें क्या करना है, मॉनिटर करना है। ब्रीथ साउंड देखनी है कंटिन्यू, रेस्पिरेटरी रेट क्या चल रही है, उसकी डेप्थ क्या है, पल्स ऑक्सीमीटर जो है आपको क्या बता रहा है, ठीक है। तो ये सारा जो है आपको नोट करना होता है रेस्पिरेटरी में। साथ में पेशेंट को जो है कफिंग और डीप ब्रीदिंग के लिए हम कहते हैं ताकि एटिलेक्टेसिस जो है उसको प्रिवेंट कर सकें, और एटिलेक्टेसिस जो है वो मोस्ट कॉमन रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशन है। देखो रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशन होता है, बट रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशन में भी पूछा जाए कि जो है क्या होता है इमीडिएटली पोस्ट ऑपरेटिव, तो वो होता है क्या, एटिलेक्टेसिस, क्योंकि पेशेंट अभी तक मैकेनिकल वेंटिलेशन पे था, ठीक है, क्योंकि पेशेंट कंप्लीट रिलैक्स था, पेशेंट को एनेस्थीसिया में था, ठीक है, तो इसीलिए जो है एटेलेक्टेसिस होता है, तो उसको कफिंग एक्सरसाइज बताई जाती है ताकि जो एल्वियोलाई हैं वो री एक्सपेंड हों, ठीक है। प्रमोट सर्कुलेशन, अब जो है हमें सर्कुलेशन जो है उस पर भी ध्यान देना है। सेम वही यहाँ पे क्या है, हार्ट रेट, उसकी रिदम, उसका ब्लड प्रेशर जो है वो चेक करना है, ठीक है, एवरी फिफ्टीन मिनट से, ठीक है। साथ में पेरिफेरल जो है उसको चेक करना है, कैपिलरी रिफिल टाइम जो है वो कितना है, उसका टेम्परेचर कितना है, प्रेजेंस है कि नहीं पल्स की, ठीक है। तो ये सारा जो है वो हमें चेक करते रहना है, या फिर मॉनिटर करना है हमें किसी प्रकार का हेमरेज जो है वो तो नहीं हो रहा है। हेमरेज का जो है हमें पता कैसे लगेगा, बीपी गिरेगा, पल्स रेट हमेशा बढ़ जाएगी। देखो बीपी जो है वो हमेशा कम होगा, जबकि पल्स रेट जो है वो क्या होगी, बढ़ेगी। या फिर अगर उसका कोई ड्रेन लगा है तो ड्रेनेज का अमाउंट क्या आएगा वहाँ पे, ज़्यादा आएगा। या फिर अगर सर्जिकल साइड पर अगर ड्रेसिंग है तो वो ड्रेसिंग जो है वो कंप्लीट रेड हो जाएगी, भीग जाएगी ना, श्योर सी बात है कि ब्लड से, ठीक है। या फिर अगर कोई ओरल सर्जरी हुई है तो श्योर सी बात है कि पेशेंट जो है वो फ्रिक्वेंट स्वालोविंग करेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि after tonsillectomy most common complication होता है हेमरेज, और पता कैसे चलता है नर्स को, फ्रिक्वेंट स्वालोविंग से। अगर आपको किसी प्रकार की फाइंडिंग मिलती है हेमरेज की तो आपको जो है इन्फॉर्म करना है सर्जन को, ठीक है। या फिर sequential decompressive device means air embolism को रोकने के लिए, ठीक है, जो लगाते हैं हम, या फिर एंटीकोगुलेंट जो जो कि मोस्टली हम देते हैं, ठीक है, वो हमें देना है। और साथ में जो है पेशेंट को अर्ली एम्बुलेशन के लिए प्रमोट करना है ताकि जो है एम्बोलिज्म जो होता है, थ्रोम्बस एम्बोलिज्म जो है उसको हम प्रिवेंट कर सकें, ठीक है। पेशेंट जो है उसको क्या करना है, अर्ली एम्बुलेशन जो है उसके लिए कहना है अगर हो सके तो, या फिर अगर नहीं हो सकता है तो स्टॉकिंग जो है वो लगाना है, डीवीटी पंप जो है वो लगाना है। न्यूरोलॉजिकल साइन जो है वो भी चेक करने हैं कि लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस जो है वो क्या है, पेपुलर रिफ्लेक्स क्या है, गैग रिफ्लेक्स आया है कि नहीं, उसके मोटर या सेंसरी जो रिफ्लेक्स हैं हाथ पैरों में वो आए हैं कि नहीं, ठीक है। हम पेशेंट को पूछते हैं कि जो है एक्सटेंड करो, पैर पसारो या जो भी है, ठीक है। तो हम जो है इस प्रकार से इनको क्या करते हैं, चेक करते हैं।
रही बात वुंड केयर की, तो वुंड केयर जो है वो हमें करना ही होती है कि जो है वुंड जो है वो उसके लोकेशन क्या है, क्या साइज जो है वहाँ पर है, उसका कलर क्या है, वहाँ से कोई ऑर्डर तो नहीं आ रही, या फिर जो ड्रेनेज है उसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, किस टाइप का ड्रेनेज जो है वो हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो देखो जो है वुंड के टाइप हैं क्या, सैंग्वेनिस ड्रेनेज, ठीक है। सैंग्वेनिस ड्रेनेज का मतलब है ब्राइट रेड कलर का जो है ये ड्रेन हमें देखने को मिलता है, ब्राइट रेड कलर की वहाँ पे जो है ब्लीडिंग, एक तरीके से एक्टिव ब्लीडिंग जो है वो देखने को मिलती है। सीरोसैंग्वेनिस का मतलब है कि उससे थोड़ा हल्का, जिसमें कि आरबीसी नहीं है, ठीक है, उसमें मीन्स ज़्यादा आरबीसी जो है वो नहीं है, लेस अमाउंट में है, मीन्स पेल या रेड हो सकता है हल्का सा, वाटरी क्लियर या फिर रेड फ्लूइड जो है वो देखने को मिल सकता है, बट जो एक्टिव ब्लीडिंग जो है वो इसको या डिनोट नहीं करता है, इसको हम कहते हैं सीरोसैंग्विन। देखो इसमें इसमें क्या है, सैंग्विनिस का मतलब है कि आरबीसी है और सीरो का मतलब है सीरम है और सैंग्विनिस का मतलब है कि आरबीसी भी है। इसमें क्या है, सीरम और आरबीसी दोनों हैं, मीन्स ब्लीडिंग है बट इतनी ज़्यादा नहीं है, ठीक है, पेल येलो पिंक कलर की यहाँ पे ब्लीडिंग है। सीरस ड्रेनेज, ठीक है, ये क्या है, सीरस ड्रेनेज, मैंने सीरस लिख दिया है, इसको सीरस पढ़ना। सीरस का मतलब है कि वाटरी प्लाज्मा, यहाँ पर आरबीसी नील है, ओनली क्या है वाटरी टाइप का, मीन्स सीरम जो है वो यहाँ से एक्जुडेट के रूप में निकल रहा है। और अगर पुरुलेंट है, थिक येलो, मीन्स जहाँ पे पस अपने को देखने को मिल रही है, श्योर सी बात है कि वो इंडिकेट कर रहा है किसको, इन्फेक्शन को। किसको इंडिकेट कर रहा है कि वहाँ पर क्या हुआ है, इन्फेक्शन जो है वो हुआ है। जो भी ट्यूब लगी हैं, ड्रेन लगे हैं एक पेशेंट में, उनको हमें क्या करना होता है, ठीक है, उसकी केयर करनी होती है कि उनको जो है हमेशा ग्रेविटी जो है उस पर लटकाना होता है और उस पर हमेशा क्या है नेगेटिव प्रेशर जो है वो मेंटेन करना होता है। आपने पढ़ा होगा कि जैक्सन प्रेड ड्रेन जो कि बैलून टाइप का आता है, बैलून को पिचका के फिर छोड़ देते हैं, ठीक है, जैसे जैसे जो है वो तो वो नेगेटिव प्रेशर बन गया है यहाँ पे, तो वो जो है जो भी आ, क्या डिस्चार्ज है उसको वो सक कर लेता है, ठीक है। या फिर हीमोवैक जो आता है दबाने वाला, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है, तो उसको क्या है कि उसको भी ये भी नेगेटिव प्रेशर के ऊपर काम करता है, तो उनमें नेगेटिव प्रेशर है कि नहीं, और ट्यूबिंग जो है वो अप्रोप्रिएट रूप से जो है अटैच है कि नहीं, साथ में उसमें जो है नेगेटिव प्रेशर जो है वो मेंटेन है कि नहीं। जब बैग हाफ फुल हो जाए तो उनको हमें क्या करना है, एम्प्टी करना है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जब भी जो है बैग हाफ फुल हो जाए तो हमें क्या करना है, इसको एम्प्टी करना होता है, ठीक है। और जो है पोर्ट जो है उसको हमें क्या करना है, क्लोज करना है।
और साथ में जब हम ऐसा करेंगे तो जो है सर्जिकल जो है एसेप्टिक टेक्निक जो है वो काम में हम लेना है। फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट नीडेड, ठीक है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट जो है वो मेंटेन किया जाता है sixty to hundred M L per hour, sixty to hundred M L per hour जो है वो हमें क्या करना होता है, यहाँ पर जो है मेंटेनेंस फ्लूइड जो है वो रन करना होता है आफ्टर ओटी। साथ में जो है हमें कितना इनटेक कितना आउटपुट गया, ठीक है, वो हमें जो है मेंटेन करना है। सीरम इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जो है वो चेक करना है। क्यों? क्योंकि जब उसकी सर्जरी हुई है तो श्योर सी बात है ब्लड लॉस हुआ है तो इलेक्ट्रोलाइट जो है वो भी इम्बैलेंस होते हैं और कुछ एनेस्थीसिया की जो ड्रग हैं वो भी जो है इम्बैलेंस कोज करती हैं, तो हमें जो है वो सारा चीज़ जो है वो चेक करना है। रही बात कंफर्ट की, इमोशनल नीड की, तो है वहाँ पर जो है उसकी प्रजेंस या करैक्टरिस्टिक्स जो है, मीन्स पेन जो है किस टाइप का उसको हो रहा है, पेन रिलीफ उसको है कि नहीं, या फिर अगर है तो किस लोकेशन पे है, किस टाइप का है, कितनी इंटेंसिटी के साथ है, कितना तेज पेन है, कितने देर से उसको फील हो रहा है और क्या कब करने पे या फिर क्या किस पोजीशन पे जो है उसको पेन फील होता है, तो वो सारा जो है हमें चेक करना है। पेशेंट को क्या है पेन किलर देने हैं और साथ में क्या है उसको पीसीए पंप जो है वो बताना है कि किस प्रकार से उसको यूज करना है। पीसीए पंप क्या होता है, एक जो है एक सिरिंज पंप आपने देखा है, ठीक है, सेम वैसा ही आता है, ठीक है। तो बट यहाँ पर क्या है कि सिरिंज पंप जो है उसमें हम खुद जो है सेट करते हैं रेट कि इतना रेट पे जो है वो जाएगा, पेशेंट इसमें कुछ नहीं कर सकता है। बट वहाँ पर क्या है कि एक जो जो अपना जो पंप है, जो सिरिंज पंप है, उसके साथ में एक कोड अटैच रहती है और उस कोड के ऊपर एक उसका कंट्रोलर जो है वो लगा होता है। तो ये कंट्रोलर जो है वो हम पेशेंट जो है उसको दे देते हैं, ठीक है। पेशेंट के हाथ में ये कंट्रोलर जो है वो वो क्या पकड़ा देते हैं, उसको कहते हैं कि जब भी आपको पेन फील हो तो इसको, इस बटन को जो है वो दबाना है, ठीक है। तो दबाना होगा तो उसमें से जो हम रेट हम सेट कर देते हैं कि एक बार प्रेस करने पे इतना जो है means point one point two M L जो है वो आना चाहिए, तो उतना जो है वो ओपियोइड एनाल्जेसिक जो ड्रग है वो उतनी वो आती है, जिससे कि क्या है कि अगर उसको रिलीफ जब तक फील नहीं होता तब तक वो उसको जो है दबाए रखता है, दबाते रहता है, ठीक है, कंट्रोलर को, तो ड्रग जो है वो पेशेंट में ट्रांसफ्यूज होती रहती है। मीन्स पेन का कंट्रोल जो है वो खुद पेशेंट के हाथ में रहता है, ठीक है। तो वो पंप होता है क्या, पीसीए पंप।
इंटरमीडिएट या फिर late post operative nursing care जो अभी तक हमने पढ़ी वो थी इमीडिएट, अब हम पढ़ेंगे इंटरमीडिएट जो कि होती है चार से चौबीस घंटे या फिर लेट होती है चौबीस घंटे से चार दिन तक। तो यहाँ पर आता है पहला प्रोटेक्ट फ्रॉम द इंजुरी, कि पेशेंट जो है उसको क्या है इंजुरी के लिए हमें क्या करना है, प्रिवेंट करना है। मीन्स उसकी जो है टू आवरली पोजीशन चेंज करनी है ताकि पेशेंट को जो है बेड सोर ना हो, उसकी कफिंग और डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो है वो बतानी है, इंसेंटिव स्पायरोमीटर जो है वो बताना है ताकि एटेलेक्टेसिस वो ना हो। साथ में न्यूमोनिया के लिए जो अस्कल्टेट करना है, उसके लंग साउंड जो है वो कंटिन्यू हमें मॉनिटर करते रहना है। उसके डिमिनिश अगर ब्रेथ साउंड है तो रिपोर्ट करना है फिजिशियन को, उनको असेस करना है कि किस टाइप की जो है साउंड जो है वो सुनाई दे रही है। अर्ली एम्बुलेशन के लिए कहना है, एक्सरसाइज वगैरह जो है उनको बताना है ताकि फ्लेबाइटिस पैरालाइटिक इलियस या फिर वेनस स्टेसिस जो है उसको हमें क्या कर सकें, रोक सकें, ठीक है। साथ में सूचर लाइन जो है उसके ऊपर प्रेशर वो नहीं डाले ये उसको क्या है बताना होता है। सर्जिकल फॉलो जो असेप्टिक टेक्निक है वो सारी हमें फॉलो करनी है। जब भी हम ड्रेसिंग जो है वो चेंज करेंगे, ट्यूबिंग हम चेंज करेंगे, ड्रेन हम जब हम भी हम खाली करेंगे, ठीक है, तो कुछ भी प्रोसीजर हम करेंगे तो हमें सर्जिकल असेप्टिक जो टेक्निक जो है वो जो क्या करनी है, फॉलो करनी है, ठीक है। पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में जो देखो इमीडिएट है ये, ठीक है, तो मीन्स चार घंटे के बाद, ठीक है, तो मोस्टली क्या है कि आफ्टर सर्जरी भी up to six hour, up to six hour जो है हम क्या रखते हैं, एनपीओ रखते हैं, ठीक है। आप जो है ए, क्या है एनपीओ हम रखते हैं। तो यहाँ पर क्या है मोस्टली कि जैसे ही गैग रिफ्लेक्स आ जाएगा वैसे ही आप जो है उसको लिक्विड डाइट दे सकते हैं, ठीक है। बट पहले हमें क्या चेक करना होता है, गैग रिफ्लेक्स जो है वो चेक करना होता है। और गैग रिफ्लेक्स भी अगर आ जाए तो ऐसा नहीं है कि वो भरपेट खा ले, नहीं, हल्का हल्का जो है अमाउंट में मीन्स क्वांटिटी जो है वो इंक्रीज हम करते जाते हैं। पहले हम स्टार्ट करते हैं लिक्विड से। उसका हाइड्रेशन जो है वो मेंटेन करना है, उसके लिए इंटेक आउटपुट जो है हमें मेंटेन करना पड़ेगा, इसीलिए हमें हाइड्रेशन जो है उसको हम क्या कर पाएंगे, असेस कर पाएंगे, ठीक है। पेशेंट ने जो है वॉइडिंग किया कि नहीं, अगर कैथेटर लगा है तो हम यूरो बैग जो है वो चेक कर लेंगे, क्योंकि उसमें जो है कलेक्शन जो है वो सारा उसमें इकट्ठा होता रहेगा। उसको हाई फाइबर जो है वो डाइट देनी है अब, ताकि जो है अच्छे से जो है उसको कॉन्स्टिपेशन ना हो, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन जो है उसको हम प्रिवेंट कर सकें और जो है उसको अच्छे से मोशन जो है वो लगे, ठीक है। अगर मोशन नहीं लगा है तो एब्डोमिनल डिस्टेंशन जो है उसको देखना है, वहाँ पे पैरालाइटिक इलियस तो नहीं है। पैरालाइटिक इलियस का मतलब ये है कि पेरिस्टालसिस मूवमेंट जो है वो नहीं आ रहे हैं, ठीक है, पेरिस्टालसिस मूवमेंट जो है वो स्टार्ट नहीं हुए हैं अभी तक, ठीक है।
तो वो भी हमें क्या करना है, चेक करना है। आईवी थेरेपी जो है उसको देखना है कि ऐसा नहीं है कि फ्लूइड हम जो है ज़्यादा दे दे, सर्कुलेटरी ओवरलोड जो है उसको हमें जो है नोट करते रहना है, देखते रहना है। जब भी वो कफिंग करेगा, स्नीजिंग करेगा, मूवमेंट करने का या फिर टर्निंग करेगा तो हमें सर्जिकल साइट को असेस करना है कि वहाँ पे किसी प्रकार का कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, ठीक है। साथ में जो है पोजीशन जो है इस सर्जरी के अकॉर्डिंग किस प्रकार की पोजीशन चाहिए, इमोशनल सपोर्ट है या फिर क्या है, ग्रोथ जो है वो किस प्रकार की है टिश्यू के, ठीक है। और साथ में जो ग्रोथ है उसको प्रमोट करने के लिए हम विटामिन सी और जिंक जो है उसको पेशेंट को दे सकते हैं। विटामिन सी टैबलेट या जिंक जो है वो उसको हम दे सकते हैं, ठीक है, ताकि कि जो है अच्छे से उसकी ग्रोथ जो है वो हो सके। प्रायोरिटी नर्सिंग एक्शन जो होते हैं पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में वो होता है क्या, मेंटेन एयरवे। पहला क्या है, मेंटेन एयरवे हमने पढ़ लिया है पहले। नंबर दो होता है कि सारे जो पैरामीटर हैं वो देखना, मोस्टली क्या, पल्स ऑक्सीमीटर। थर्ड प्रायोरिटी होगी क्या, एलओसी जो है लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस चेक करना, साथ में जो है हेमरेज या ब्लीडिंग के लिए चेक करना, यूरिन आउटपुट चेक करना या ट्यूब की पेटेंसी देखना या कोई कॉम्प्लिकेशन जो हैं तो उनको असेस करना। ये सारे हम जो हैं वो पीछे पढ़ भी चुके हैं, तो ये सारे जो हैं वो हमें देखना होता है। बट रेस्पिरेशन जो है वो क्या आएगा, प्रायोरिटी आएगा। नंबर दो पे आएगा कार्डियक और नंबर थ्री पे आएगा loss of consciousness, level of consciousness. Post operative complication जो मोस्टली देखने को मिल सकते हैं उनमें एक है न्यूमोनिया, ठीक है। मोस्ट कॉमनली क्या न्यूमोनिया क्या है, इन्फ्लामेशन है जहाँ पे जो है लंग कंसोलिडेशन देखने को मिलते हैं क्या पेरेन्काइमा में, ठीक है। ये मोस्टली जो है तीन से पाँच दिन बाद में जो है वो डेवलप होता है। क्यों डेवलप होता है मोस्टली, या तो इन्फेक्शन या फिर एस्पायरेशन के कारण, या फिर अगर पेशेंट जो है वो मोबाइल नहीं है तो ये जो है मोस्टली क्या है डेवलप होता है। नंबर दो है एटेलेक्टेसिस, ठीक है, मैंने बताया हुआ था पहले कि मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है due to anaesthesia effect, due to surgery की जो है एल्वोलाई जो है वो एक्सपेंड नहीं हो पाती, तो इसलिए हमें क्या है कफिंग एक्सरसाइज वो बतानी है, ठीक है। तो लंग्स जो हैं वो क्या होते हैं, कोलैप्स हो जाते हैं, यहाँ पर क्या है ब्रीदिंग जो है वो नहीं हो पाती है, डीप ब्रीदिंग नहीं होती है। Mostly immediate post operative period में ही देखने को मिलता है, एक से दो दिन में, ठीक है। साइन सिम्टम आपको पता ही है, डिस्निया होगा क्योंकि रेस्पिरेटरी डिजीज है तो रेस्पिरेटरी साइन सिम्टम होंगे। रेस्पिरेटरी रेट जो है वो बढ़ेगी, क्रैकल्स देखने को मिलेंगे, फ्लूइड जो है एक्यूमुलेशन, इन्फेक्शन है तो टेम्परेचर जो है वो देखने को मिल सकता है, प्रोडक्टिव कफ या चेस्ट पेन जो है वो देखने को मिल सकता है। और एक इसका जो है क्लासिकल साइन होता है वो क्या है, डिमिनिश ब्रीथ साउंड, ठीक है, ऑन अफेक्टेड साइट ये देखने को मिलेगा। ये इसका क्या है, क्लासिकल साइन है, डिमिनिश ब्रीथ साउंड। ऐसा जो है क्वेश्चन भी है, ठीक है, नर्सिंग में भी है और ये जो है वो देखने को मिलता ही मिलता है।
नर्सिंग केयर, नर्सिंग केयर अगर पूछा जाए तो लंग्स जो हैं, ब्रीथ साउंड जो है वो हमें कंटिन्यू असेस करने हैं, पेशेंट को जो है पोजीशन देनी है एवरी टू आवर्स से, डीप ब्रीदिंग और कफिंग एक्सरसाइज के लिए उसको बताना है, स्पायरोमीट्री उससे करवानी है, फिजियोथेरेपी देनी है, पोस्चरल ड्रेनेज हम कर सकते हैं, जो फ्लूइड जो म्यूकस जो एक्यूमुलेटेड है उसको हम जो है निडल एस्पिरेशन के सहायता से हमें निकाल सकते हैं, ठीक है। और जो है एडिक्वेट हाइड्रे हाइड्रेशन जो है वो मेंटेन करना है ताकि जो म्यूकस जो है वो थिन हो और एक्सपेक्टोरो एक्सपेक्टोरेंट के रूप में जो है वो बाहर निकल जाए। नेक्स्ट है हाइपोक्सेमिया के जो है ब्लड में जो है क्या ऑक्सीजन जो सेचुरेशन जो है वो कम देखने को मिलता है। आर्टेरियल ब्लड में अगर ये देखने को मिलता है तो उसको हम कहते हैं क्या, हाइपोक्सेमिया, ठीक है। ये मोस्टली होता है कि एनेस्थीसिया वाले जो ड्रग हैं उस वजह से जो क्या है रेस्पिरेटरी सेंटर मेडुला ओब्लांगेटा जो है क्या डिप्रेस रहता है, इस वजह से जो है वो ये हमें क्या है देखने को मिलता है। रेस्टलेसनेस इसका अर्लीस्ट साइन सिम्टम है। रेस्टलेसनेस जो है उसका क्या है अर्लीस्ट साइन सिम्टम है, क्योंकि श्योर सी बात है कि जब पेशेंट को उसकी प्राणवायु ऑक्सीजन ही जो है प्रॉपरली ब्लड में नहीं मिल रही है तो ठीक है होगा। तो साथ में जो है पेशेंट अगर ये अगर ज़्यादा हो गया है तो अनकॉन्शियस हो जाएगा, या फिर पेशेंट जो है वो कॉन्शियस भी रह सकता है। अगर कॉन्शियस रहेगा तो रेस्टलेसनेस जो वो देखने को मिलेगी, डिस्निया होगा, स्वेटिंग होगी, टेकिकार्डिया जो वो देखने को मिल सकता है। लेट साइन जो है वो देखने को मिल सकता है क्या, साइनोसिस। साइनोसिस जो है देखने को मिल सकता है, लेट साइन है, चाहे वो पेशेंट कॉन्शियस हो चाहे वो पेशेंट अनकॉन्शियस हो। तो नर्सिंग केयर श्योर सी बात है कि सेचुरेशन की बात हो रही है तो श्योर सी बात है हमें सेचुरेशन जो है वो कंटिन्यूसली क्लोजली जो है हमें मॉनिटर करना है, और सेचुरेशन अगर बिलो 95 है तो ऑक्सीजन देनी है, और आपको ऑन ड्यूटी जो डॉक्टर है उसको क्या करना है, इन्फॉर्म करना है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म जो है वो हो सकता है कि जो है एक एम्बोलस जो है वो लॉज हो सकता है और सर्कुलेट कर सकता है, लंग्स तक जा सकता है, जिस वजह से क्या है पल्मोनरी एम्बोलिज्म जो है वो देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये तो इसके डेफिनेशन है कि ऑपरेटिव साइड से अगर कुछ टूट के जो है डिसलोज होके क्या है और वो क्या है लंग्स में जाके अटक सकता है। साइन सिम्टम क्या है, डिस्निया देखने को मिलेगा, वो सडनली होगा, सडन शार्प चेस्ट पेन होगा, अपर एब्डोमिनल पेन, साइनोसिस देखने को मिल सकता है, टैकीकार्डिया होगा, ठीक है। नर्सिंग केयर की बात की जाए तो यहाँ पर पोजीशन सबसे इंपॉर्टेंट होगी और प्रायोरिटी पे आएगी। सेमी फाउलर पोजीशन जो है वो मेंटेन करनी होगी, ठीक है। सेकंड प्रायोरिटी की बात करें तो ऑक्सीजन देना है और डॉक्टर को जो है उसको क्या है इन्फॉर्म करना है, और साथ में सारे पैरामीटर जो है उनको क्लोजली हमें क्या करना है मॉनिटर करना है। जो भी सारे पैरामीटर हैं उनको क्लोजली हमें मॉनिटर करना है।
हेमरेज, ठीक है, हो सकता है, वो एक्सटर्नल भी हो सकता है या फिर इंटरनल भी हो सकता है, ठीक है। श्योर सी बात है कि अगर एक्सटर्नल भी हो सकता है, एक्सटर्नल होगा तो हमें दिखाई दे देगा, इंटरनली होगा तो हमें वाइटल्स जो है उनसे मालूम चलेगा, या फिर पेशेंट को अगर रेस्टलेसनेस होगा तो जो है पेशेंट को डिस्कम्फर्ट होगा तो पेशेंट जो है वो बताएगा। तो देखो रेस्टलेसनेस देखने को मिल सकती है अगर इंटरनल होगा चाहे एक्सटर्नल होगा, वीकनेस या रैपिड पल्स देखने को मिलेगी, हाइपोटेंशन होगा, टेकिकार्डिया होगा, कूल एंड कामी स्किन देखने को मिलेगी, यूरिन आउटपुट श्योर सी बात है कि कम होगा क्योंकि कार्डियक जो है लोड है वो कम हो गया है। यहाँ पे अगर नर्सिंग केयर की बात की जाए तो क्या है कि अगर एक्सटर्नली है तो प्रेशर हमें जो है अप्लाई करना है प्रायोरिटी पे, डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, ये इसका क्या होगा, सेकंड प्रायोरिटी होगा। डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, ये इसका क्या होगा, सेकंड प्रायोरिटी होगा। साथ में हमें क्या देना है, ऑक्सीजन जो है वो देना है, क्योंकि हीमोग्लोबिन लॉस हो गया है, हेमरेज हुआ है तो, तो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, तो श्योर सी बात है कि हम क्या देंगे, ऑक्सीजन देंगे। साथ में आईवी फ्लूइड जो है वो देने हैं, कोलोइड यहाँ पर देना है, पहले कोलोइड देना है, अगर ज़्यादा अगर ब्लीडिंग नहीं है तो कोलोइड देना है, और ब्लीडिंग अगर ज़्यादा है जहाँ पे ट्रांसफ्यूज करने की ज़रूरत है तो हमें क्या करना है, ब्लड प्रोडक्ट जो है पीआरबीसी जो है वो हमें देनी होगी। हाइपोवोलेमिक शॉक, अगर ब्लीडिंग हुई है तो श्योर सी बात है कि हाइपोवोलेमिक शॉक, क्योंकि ब्लड में क्या हो गया है, हाइपोवोलेमिया हो गया है, बॉडी में हाइपोवोलेमिया हो गया है, तो हाइपोवोलेमिक शॉक जो है वो हो सकता है। साइन सिम्टम जो हैं वो इसके क्या हैं, सेम हैं। साइन सिम्टम क्या हैं, सेम हैं, ठीक है, सेम हेमरेज जो है उसी के साइन सिम्टम होंगे यहाँ पे। अगर शॉक हो गया है तो हम क्या करेंगे कि पेशेंट का जो फुट एंड है उसको एलिवेट कर देंगे, हेड एंड जो है उसको लो कर देंगे, ठीक है। ये क्या है, फर्स्ट प्रायोरिटी होगी। डॉक्टर को इन्फॉर्म करेंगे, क्या होगी, सेकंड प्रायोरिटी। और साथ में इसका कोज क्या है कि अगर बाहर से एक्सटर्नली अगर विजिबल ब्लीडिंग नहीं है तो श्योर सी बात है कि इंटरनल जो है ब्लीडिंग है तो उसको हमें क्या करना है, असेस जो है वो करना है। नेक्स्ट है थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस की, जहाँ पे हमने कैनुला लगाया है, ठीक है, आईवी लाइन लगाई है, वहाँ पर हमें जो है वो क्लॉट फॉर्मेशन देखने को मिल सकता है, इन्फ्लामेशन देखने को मिल सकता है। वेन जो है इन्फ्लाम्ड होगी, वहाँ पे दर्द होगा, क्रैम्पिंग होगा, साथ में वो जो है हार्ड और साथ में क्या है टेंडर, मीन्स टच करने पे क्या है पेन फील होता है, और वहाँ पे क्या है वार्मथ भी देखने को मिलती है। मीन्स इन्फ्लामेशन के जो पांच क्लासिकल साइन हैं वो सारे जो हैं हमें देखने को मिलेंगे। रही बात नर्सिंग केयर की, तो यहाँ पर क्या है कि जो आईवी जो होगा उसको हमें क्या करना है, रिमूव करना है। आईवी जो होगा उसको रिमूव करना है, साथ में जो सारे साइन सिम्टम जो हैं उसको डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, और जो एक्सट्रीमिटी जो है उसको थर्टी डिग्री हमें क्या करना है, एलिवेट कर देना है, ठीक है। थर्टी डिग्री क्या करना है, एलिवेट कर देना है। साथ में एक्सटर्नल जो डिकम्प्रेशन जो डिवाइस है उनको अप्लाई करना है, ठीक है। साथ में स्टॉकिंग जो है वो लगा देनी है।
ठीक है। यहाँ पर जो है do not allow client dangle the legs, कि लेग्स जो हैं उनको हमें जो है एक दूसरे के ऊपर रखने से रोकना है। पेशेंट जो है उसको डेंगल नहीं करने देना है। पेशेंट के जो लेग्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर जो हैं वो रखने से हमें रोकना है, ताकि जो है फ्लो जो है कंटिन्यू बना रहे और पेशेंट को अर्ली एम्बुलेशन के लिए हमें क्या करना है, बताना है, क्योंकि यहाँ पर क्लॉट फॉर्मेशन के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा होते हैं। रही बात पैरालाइटिक इलियस की, जो कि मैं पीछे बता चुका हूँ कि जहाँ पे बाउल मूवमेंट जो हैं वो नहीं आ रहे हैं, तो बाउल मूवमेंट अगर नहीं आ रहे तो उसको हम कहते हैं क्या, पैरालाइटिक इलियस। ये कंडीशन जो मोस्टली क्या है कि एनेस्थेटिक जो मेडिसिन जो है उनकी वजह से देखने को मिलती हैं। तो अगर ऐसा होगा तो मोस्ट ऑपरेटिवली क्या है, पोस्ट ऑपरेटिवली वॉमिटिंग हो सकती है, जो कि मोस्टली क्या है ब्राउन कलर की होती है। एब्डोमिनल डिस्टेंशन जो है हमें देखने को मिलता है। अगर बाउल साउंड अगर हम सुनेंगे तो वो श्योर सी बात है कि सुनाई नहीं देगी। नर्सिंग केयर की बात की जाए तो बाउल हमें जो क्या करना है, डिकम्प्रेस करना है, मीन्स नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब लगाएंगे और उसको इंटरमिटेंट सक्शनिंग पे के ऊपर लगा देंगे, ताकि जो है जो भी वहाँ पर जो है एक्सेसिव अमाउंट में जो भी जो है एयर जो मीन्स चला गया है वहाँ पर जो एब्डोमिनल डिस्टेंशन है वो रिलीव हो जाएगा, ठीक है। या फिर अगर उससे नहीं हो रहा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, अब सर्जिकल इंटरवेंशन जो है वो भी करने पड़ सकते हैं। वुंड इन्फेक्शन देखने को मिल सकता है। वुंड इन्फेक्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है कि वहाँ पर प्रॉपरली स्टेराइल एसेप्टिक टेक्निक जो है वो यूज नहीं की गई है, मीन्स पुअर एसेप्टिक टेक्निक थी, इसीलिए वहाँ पर क्या हुआ है, उसको इन्फेक्शन जो है वो हुआ है, ठीक है। या फिर अगर पेशेंट जो है वो डायबिटीज़ का था, जहाँ पर प्रॉपर शुगर कंट्रोल नहीं था, ठीक है, तो मोस्टली ये इन्फेक्शन जो है वो हो सकता है थ्री टू सिक्स डेज। तो ये जो है साइन सिम्टम, श्योर सी बात है, इन्फ्लामेशन इन्फेक्शन के साइन सिम्टम यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फीवर चिल्स देखने को मिलेगा, डब्ल्यूबीसी लेवल जो है वो बढ़ेगा, वार्म में देखने को मिल जाएगी tenderness, inflamed incision site, incision site जो है वो इन्फ्लामेशन मिलेगी, वहाँ पर एडिमा देखने को मिल सकता है और स्किन सूचर जो है वो टाइट देखने को मिलेंगे, क्योंकि स्वेलिंग होगी तो श्योर सी बात है कि सर्जिकल साइट जो होगी उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, और अगर प्रेशर पड़ेगा तो जो है वहाँ पर स्वेलिंग होगी, स्वेलिंग होगी तो जो है सूचर लाइन जो है वो खींचेगी, ठीक है। तो रही बात नर्सिंग केयर की, तो यहाँ पर क्या है, एसेप्टिक टेक्निक अब हमें फॉलो करनी है और जो है एंटीबायोटिक जो भी डॉक्टर ऑर्डर करेगा वो हमें क्या देना है, एंटीबायोटिक देना है। तो देखो वुंड जो इन्फेक्शन है उसके साथ में आपको वुंड डेहिसेंस और वुंड एविसरेशन जो है वो देखने को मिल सकता है। वुंड डेहिसेंस का मतलब है कि वुंड जो है वो अपनी जगह से मीन्स स्टिच जो लाइन है वो सेपरेट हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर जो है वो स्टिच दिए गए थे, ठीक है, तो स्टिच जो सूचर है वो इस प्रकार से जो है वो देखने को मिल सकते हैं।
ठीक है, तो ये क्या है, वुंड डेहिसेंस की स्किन लाइनिंग जो है वो सेपरेट देखने को मिलेगी। मोस्टली सिक्स टू टेन डेज के बाद होता है। इसका मोस्ट कॉमन ये होता है कि प्रेशर जो है वो वहाँ पर एक्स्ट्रा जो है वो प्रेशर पड़ा है, ठीक है, या फिर वुंड जब इन्फेक्शन होता है तो उस वजह से भी वुंड डेहिसेंस जो है वो देखने को मिलेगा। वुंड एविसरेशन क्या है, ये इससे एडवांस होता है, जिसमें क्या है कि वो सेपरेट हो गया है और इंटरनल जो ऑर्गन है वो बाहर निकल आए हैं। इंटरनल ऑर्गन जो हैं वो बाहर जो है प्रोट्रूड हो गए हैं, कहाँ से, सर्जिकल साइड से। तो वो क्या है, वुंड एविसरेशन है कि सेपरेशन हो गया है वुंड का और इंटरनल ऑर्गन जो है वो बाहर निकल आए हैं। ये भी सिक्स टू एट डेज पे देखने को मिलता है। मोस्टली ये ओबेज और प्रेग्नेंट जो क्लाइंट होती हैं उनमें होता है। ओबेज और जो प्रेग्नेंट क्लाइंट है उनमें मोस्टली देखने को मिलता है, ठीक है। और ये क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि अभी तक वुंड जो है वो प्रॉपरली हील नहीं हुआ है, ठीक है। तो वुंड एविसरेशन हुआ तो श्योर सी बात है कि ये सर्जिकल इमरजेंसी है, पेशेंट को दोबारा से ओटी जो है वो लेके जाना पड़ेगा, दोबारा से ओटी लेके जाना पड़ेगा और दोबारा से उसकी जो है वो सूचरिंग करनी पड़ेगी। अगर ऐसा होता है तो पेशेंट को जो है सुपाइन या लो फाउलर पोजीशन देनी है, जिससे कि उस साइड के ऊपर प्रेशर ना पड़े और वो और ज़्यादा ना बढ़े। प्रायोरिटी पे क्या होगा, ठीक है, semi Fowler position with knee bend, ताकि जो है एब्डोमिनल जो प्रेशर जो है वो कम हो। कवर करना है वुंड को स्टेराइल गोज पीस से विद नॉर्मल सेलाइन, ये सेकंड प्रायोरिटी है, ठीक है। रही बात ये है कि हमें डॉक्टर को जो है इन्फॉर्म करना है और पेशेंट को काम रहने के बोलना है, खुद भी काम रहना है और पेशेंट के वाइटल साइन जो है वो हमें कंटिन्यूसली असेस करना है, ठीक है। तो ये था आज का जो है टॉपिक अपना, क्या PERIOPERATIVE NURSING CARE। थोड़ा फास्ट जो है यहाँ पर लिया गया है टॉपिक, क्योंकि इतना टाइम यहाँ पर जो है नहीं लिया जा सकता था, क्योंकि मैंने इसको जो है कुछ ज़्यादा ही ब्रॉड में जो है वो तैयार किया था। मैं चाहता तो इसको जो है ओनली पॉइंट टू पॉइंट जो है मैं ओनली नाम लिख सकता था, बट जो है थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है। तो चलिए थैंक यू आज के लिए। पेशेंट जो है केयर था ये सारा, जो कि PERIOPERATIVE NURSING CARE थी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो जो है लाइक कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.